हेलो दोस्तों, मैं हूं Ashish and welcome to Daily Learning channel. तो यार थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे किस बारे में बात होने वाली है। अगले तीन से चार मिनट में आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे इसी वीडियो में, तो आप बेधड़क होकर शांति से सुनिए मेरी बात। मैं भी मॉक दे रहा था आठ से दस दिन पहले, मेरे मॉक में इतना गंदा स्कोर आ रहा था, बहुत ज़्यादा डीमोटिवेशन होता है अपने आप में जो बच्चे थोड़े से सीरियस हैं। तो इसी बारे में बात करेंगे, मैंने ऐसे क्या-क्या पॉइंट्स थे जिनको एनालिसिस किया उनका, और मेरा स्कोर थोड़ा अच्छा आने लग गया। एक सौ दस से एक सौ पंद्रह, पंद्रह से एक सौ बीस तक टच होने लग गया मेरा स्कोर। ठीक है, आपको मैंने दिखाई दिया था स्क्रीन पे। तो इसमें वीडियो में कुछ मैं ऐसे पॉइंट्स बताने जा रहा हूँ आपको जो आप डायरेक्टली अप्लाई करके अपना स्कोर बढ़ा सकते हो। ठीक है, लेकिन आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करने पड़ेंगे वो रूल, तभी आप इसमें इंक्रीज़ कर सकते हो अपना स्कोर। ठीक है, केवल ऐसे ही देखने से काम नहीं चलेगा। ठीक है, सबसे पहले तो बात करते हैं आपको क्वेश्चंस मॉक कितने लगाने हैं एक दिन में। अभी फ़िलहाल आपको मॉक दो दो लगाने हैं एक दिन में। ठीक है, दो मॉक लगाने हैं मिनिमम एक दिन में आपको। ठीक है, मॉक लगाने के अलावा उनको एनालिसिस अच्छे से करना है आपको। ठीक है, एनालिसिस करना है अच्छे से, जो भी क्वेश्चन आपने स्किप किए हैं, गलत किए हैं, या फिर आपके डाउट वाले क्वेश्चन जो ठीक हो गए हैं। ठीक है, आपको डाउट था लेकिन वो ठीक हो गए, वो भी आपको देखने हैं। ठीक है, दूसरे बात अपना सेकंड पॉइंट आता है अपना स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट। फॉर एग्जांपल आप अटैम्प्ट की सोचते हो मुझे पहले कौन सा सब्जेक्ट अटैम्प्ट करना चाहिए, तो अटैम्प्ट का सीधा सा फंडा है, एक बेसिक है जो जीएस, हिंदी अगर आप करना चाहते हो हिंदी या फिर इंग्लिश, उसके बाद आपकी रीजनिंग, फिर उसके बाद मैथ। ठीक है, इसका फ़ायदा ये होता है हमारा जीएस, हिंदी जो वन लाइनर टाइप के पढ़ने वाले क्वेश्चन होते हैं वो जल्दी हो जाते हैं, इस वजह से हमारे पास टाइम अच्छा बच जाता है रीजनिंग और मैथ के लिए। ठीक है, रीजनिंग और मैथ के लिए टाइम अच्छा बच जाता है, तो हम ऑब्वियसली उसमें अच्छा टाइम दे के मैक्सिमम अटैम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन अभी कुछ बच्चों का होता है ना कि मेरा सब्जेक्ट रीजनिंग बहुत अच्छा है तो मैं उसे पहले फिनिश करके फिर उस पर जा सकता हूँ, तो ये भी अपने आप में बहुत अच्छा है। अगर आपका रीजनिंग या मैथ में से बहुत स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है आपका कोई, तो आप उससे पहले पकड़ सकते हो। लेकिन मैं मैथ की नहीं बोलूँगा स्टार्टिंग में कि मैथ आप अटैम्प्ट करो, क्योंकि मैथ में ना चाहते हुए भी एक दो क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं जो बहुत ज़्यादा टाइम ले जाते हैं। उससे आपका क्या होगा, पहले मैं भी मैथ पहले अटैम्प्ट कर रहा था तो उसमें क्या हो रहा था, दो तीन क्वेश्चन ही मेरे कम से कम सात आठ मिनट ले जाते थे, और सात आठ मिनट में कम से कम सात आठ क्वेश्चन हो सकते हैं। समझ रहे हो, समझ रहे हो ना मेरी बात, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो ये तो हो गया आपको कैसे अटैम्प्ट करना है, पहले कौन सा करना है, उसके बाद में क्या सब्जेक्ट करना है, ये क्लियर हो गया। इसके बाद आते हैं हम आपको स्किप, स्किप क्वेश्चन कौन से करने हैं और आपको डाउट में कैसे टिक लगाने हैं। ठीक है, तो देखो स्किप आप किस में करोगे, जीएस में आप स्किप जरूर कर दोगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि अगर आपको चार ऑप्शन में से दो में डाउट है आप उसको स्किप नहीं करोगे।
ठीक है, नहीं करना, फिफ्टी फिफ्टी आपका सही होने के चांसेस रहते हैं, उसे स्किप नहीं करना है। स्किप उसी को करना है जिसको आपने मतलब उसके बारे में नॉलेज ही नहीं है, कुछ पता ही नहीं है, ठीक है। जीएस की बात हो गई। इसके बाद जैसे अगर आप हिंदी या इंग्लिश में से कुछ अटैम्प्ट करते हो, फॉर एग्जांपल अगर हिंदी अटैम्प्ट करते हो आप, हिंदी में भी वही करना है, जैसे कोई विलोम शब्द आ गया आपका, तो मतलब क्वेश्चन में अगर आपको थोड़ा डाउट है, दो में डाउट है ऑप्शन में, तो आप कर सकते हो उसे। अगर आपको पता ही नहीं है बिल्कुल भी उसके बारे में तो अटैम्प्ट मत करो, क्योंकि उसमें पॉइंट, पॉइंट का भी डिफरेंस हो जाता है जब कट ऑफ जाती है, इस बात को समझो, ठीक है। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, ये मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करने से ही आती हैं, ठीक है। आप भी मॉक टेस्ट अटैम्प्ट कर रहे हो, मैं भी कर रहा हूँ, लेकिन मैंने बहुत सारी चीज़ों को अपनी को सुधारा है, ठीक है। अभी शायद आप उन चीज़ों को नहीं देख पा रहे हो, केवल मॉक लगाते जा रहे हो और उनका जो भी, अ, मार्क्स देख लेते हो, अपने एनालिसिस कर लेते हो, लेकिन उन पॉइंट्स को आप नोट नहीं करते हो जहाँ पर आपकी दिक्कतें हो रही हैं। वो मैंने नोट करके और जो भी मुझे <clears throat> कंक्लूज़न निकला है उसका, वो मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आप जैसे ऐसे ही आपको इंग्लिश में करना है, अगर आपको बिल्कुल ही नहीं आता क्वेश्चन, हवा मतलब ऊपर से निकल रहा है, तो आप उसे स्किप कर दो। उसके बाद मेन चीज़ आती है रीजनिंग और मैथ, ठीक है। रीजनिंग और मैथ, रीजनिंग में आपको पता है अगर क्वेश्चन आपको आता है तो आपको कर लोगे और नहीं आता नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो जो नहीं आता है आपको, आप बिल्कुल तुक्का नहीं लगाना है, उसमें स्किप कर देना है एक या दो क्वेश्चन अगर आपको ऐसा हो रहा है। मैथ में भी आपको क्या करना है, मैथ का ध्यान रखना विशेष करके। मैथ में क्या होता है, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं हम। मेरे साथ भी ऐसा हो रहा था पहले। अगर मान लीजिए शुरू के चार क्वेश्चन कर दिए, पांचवा क्वेश्चन ऐसा आ गया थोड़ा सा ट्रिकी था, वो मतलब क्वेश्चन देखने में लग रहा था कि हो तो जाएगा लेकिन उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, तो उसे मैं अटेम्प्ट करने जाता था। अगर अटेम्प्ट करते हैं कोई क्वेश्चन, एट्टी परसेंट क्वेश्चन ऐसे होते हैं वो ज़्यादा टाइम ले जाते हैं, ठीक है, और उसका आंसर भी नहीं आया क्या पता, तो उसमें टाइम वेस्ट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। उससे बेटर क्या है, आप उसे स्किप करके आगे के क्वेश्चन जो भी आ रहे हैं आपको, आगे के क्वेश्चन फटाफट ट्वेंटी तक सारे क्वेश्चन देख लीजिए। फिर आपके दो तीन क्वेश्चन अगर रह रहे हैं उनको प्रीवियस करके आप उसे अटेम्प्ट करिए, ठीक है। ऐसे उनमें भी वो अटेम्प्ट करना है आपको जो आपको एक ही बार में लग रहा है कि हाँ ये तो मुझे आता है कॉन्सेप्ट, ये मैं कर लूँगा। और जो नया क्वेश्चन है आपने पहली बार देखा है और उसका आपको थोड़ा सा आइडिया भी नहीं है कैसे होना चाहिए, उस क्वेश्चन को सबसे लास्ट में देखना है आपको, जब टाइम बच जाता है आपका मैथ में, ऐसे करके आपको मैथ अटेम्प्ट करना है, ठीक है। अगर आपने टाइम वेस्ट कर दिया स्टार्टिंग में मैथ में और फिर आपके, आपके माइंड में बन जाता है प्रेशर, और प्रेशर के चक्कर में आप बीस अटेम्प्ट भी नहीं कर पाते हो, बीस देख भी नहीं पाते हो, ऐसा होता है, ठीक है। हड़बड़ी में क्वेश्चन लास्ट में सत्रह तक पहुँचे, तीन क्वेश्चन रह गए, तीन क्वेश्चन आसान है, लेकिन हड़बड़ी में एक गलत कर दिया, और मतलब तीन में से एक सही कर पाया और दो आपने एक में एक गलत कर दिया, एक देख ही नहीं पाया, ठीक है, ऐसा भी हो जाता है। और करने लायक वो तीनों थे, किस वजह से नहीं कर पाया, क्योंकि उस एक क्वेश्चन की वजह से बहुत टाइम वेस्ट हो गया, ठीक है। ये नहीं करना है आपको। यही चीज़ हम सीखते हैं मॉक से एक्चुअल में, आपको कौन सा क्वेश्चन स्किप करके लास्ट में देखना है वो, क्योंकि कोई कोई क्वेश्चन मैथ में ऐसा होता है जो आपको परेशान करेगा ही करेगा, एक या दो क्वेश्चन। ऐसी बात नहीं है SSC GD का पेपर है तो क्वेश्चन वो ऐसे ही डालें कि सारे क्वेश्चन एक बार में हो जाएं, एक दो क्वेश्चन ऐसे भी हो सकते हैं जो आप उनमें अटक सकते हो, ठीक है। तो यही था, और बाकी, अ, बाकी सारा मैंने बता दिया। आपको अगर कोई भी डाउट है, ठीक है, तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो। और इसके अलावा तो और कुछ है नहीं, उसका एनालिसिस अच्छे से करो। एक और चीज़, जो भी आपके क्वेश्चन अगर रह जा रहे हैं, स्किप कर रहे हो या फिर गलत हो रहा हो जा रहे हैं मैथ में, उन क्वेश्चंस का जब एनालिसिस देखते हो आप, दोबारा सॉल्व करते हो, सॉल्यूशन देखते हो, तो उसको कहीं ना कहीं कॉपी में आप नोट डाउन कर लें कि इस पॉइंट पे मुझे दिक्कत हुई या फिर ये वाला फॉर्मूला यूज़ हुआ था वहाँ पर मुझे नहीं आता था, तो उस पॉइंट को नोट कर लें। अगर आपकी पूरी तैयारी है, पूरा सिलेबस आपने कर रखा है, तो मैथ में ऐसे दस बारह, दस पंद्रह क्वेश्चन ही आपको मिलेंगे जो कुछ नए से होंगे, ठीक है। तो आप उनको कॉपी में नोट कर लें और एक दो दिन पहले देख के जाएं पेपर से, ठीक है। तो ये थे कुछ पॉइंट्स जिन्हों, जिन पे मैंने फोकस किया, ठीक है, और अपना कहीं ना कहीं मैंने स्कोर काफ़ी अच्छा कर लिया इसी वजह से। तो आपको उन पे काम करना है, अपने माइंड पे थोड़ा कंट्रोल रखना है, क्योंकि हम क्या होता है सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की सोचते हैं मैक्सिमम स्कोर करने के लिए, वो अच्छी बात है, लेकिन अगर मैथ में आप एक भी क्वेश्चन बिना स्किप करे रेगुलरली करोगे और आप उस पर एक पे क्वेश्चन पे अड़ गए कि ये क्यों नहीं हो रहा, उस पर टाइम वेस्ट कर दिया, तो वहाँ दिक्कत हो जाती है, ठीक है। और जो भी मैंने आपको बताया वो बिल्कुल आप अप्लाई करके देखो, उसमें अगर आपके लिए कोई भी हेल्पफुल पॉइंट रहता है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।